हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप उम्मीद है कि आप ये अच्छे होंगे आज का सो टॉपिक है वो वर्ड का सबसे इंपोर्टन टॉपिक है सबसे महत्पुर्ण टॉपिक है क्योंकि ये आपका हेल्प उस समय करेगा जब आप कुछ ऐसी स्थिती में फसेंगे आपने काम तो कर नहीं हुआ वो कैसे अभी देखते हैं पाइल पर क्लिक करते हैं और यहां पर सबसे नीचे आता है ऑप्शन्स मैंने का अभी था कि आप्शन्स तभी हम पढ़ेंगे जब हमारा लेयाउट खतम हो जाएगा क्योंकि इसके बाद ऑप्शन्स के जुरूरत सुरू हो जाती है आप समझने लगता है कि क्या क्या होगा तो सबसे पहले जनरल पर आते हैं यहां पर कुछ ऐसे भी ऑप्शन्स में सेटिंग से जो तुरंत इफेक्ट में नहीं आते हैं उसके लिए एक पर वाड को बंद करना पड़ता है और फिर एक बार चालू करना पड़ता है तो सबस तूलबर और सेलेक्शन का मतलब क्या है पहले इसको दिखते हैं यह कुछ इंपोर्टन सा चीज है इसको सबसना जरूरी है देखिए इसके लिए कुछ लिखते हैं अब चैसे कुछ सेलेक्ट करते हैं तो देखिए एक छोटा सा टूलबर आगया यह वाला यही है मीनी टूलबर इसी को कहता है कि सेलेक्शन पे वह आए हम क्या करते हैं कि सो मीनी टूलबर को हटा देते हैं और ओके कर देते हैं अब जब हुम select करेंगे तो वो option नहीं आएगा वो बंद हो गया तो आप चाहते हैं कि उसको आए ना आए तो वो आपके उपर है आप उसको बंद कर सकते है इनेब लाइब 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 दिखाता रहेगा इसके बाद आता है update document content और drawing उसको रने यह वो भी एक डम ठीक है वो डॉक्मेंट को अपडेट करते रहता है आपके drawing को उसको नहीं चेरना काभी भी नहीं कोलाप्स ता ribbon automatically अब यह जो ribbon है यह जो यह जो मेनूर दिख रहा है वो automatically hide हो जाएगा है अटमेंटिकली छुप जाएगा वह कैसे यहां पर क्लिक करते हैं और ओके करते हैं यह हाइड नहीं हुआ क्यूंकि मैंने कहा था कुछ ऐसे चीज़ होती है जिसको एक बार बंद करके चालू करना पड़ेगा तो एक बार हम क्या करते हैं किसको बंद कर देते हैं डॉन से और फिर से एक बार word खोलते हैं, जैसे हमने word खोला, देखिए वो hide हो गया है, तो वही चीज है, इसको आप वहाँ से hide कर सकते हैं, फाइल पर आते हैं, options पर आते हैं, और ऐसे हमने collapse किया तो इसको अटा के ok कर देते हैं, अब फिर से नहीं आया, कोई issue नहीं है, फिर से बंद करिए, और एक बार फिर से खोलिए, वो आ जाएगा, और यह आगया, ठीक है, अब यहां से आगे बढ़ते हैं, फाइल में आते हैं, options में आते हैं, और दोस्तों इसके बाद change करने की कुछ भी जूरत नहीं है, कि वो बहुत ज़रूरी है, इसके लिए user का name, user का name आप यहा चला रहे होंगे, initials किस नाम से start होता है, वो कर सकते हैं, उसके बाद यहां से themes, themes मैंने बढ़ा था, account में और आपको बताया भी था, कि यह themes हम system default रहने देते हैं, user system setting, use system setting कर देते हैं, थाकि जो भी आप computer में change करें, वो उसके अनुसार बदल जाए, इस से आगे बढ़ते display, display में आते हैं, और यहां पर कहता है, कि so while space in print layout view, जब white space कब करेगा, जब हम print layout में जाके देखेंगे, तो वहां पर दिखाएगा, जैसे, यहां पर आई यह file और print पर आते हैं, यह जो white space दिखा रहा है, उसकी बाद कर रहा है, ठीक है, इसको options पर आते हैं, फिर से, और य highlight marks उसको छोड़ दीजे, highlighter का जो mark होगा, वह दिखाई देगा, so document, toolbar on h over, h over जैसे लेके आएंगे, उस पर कोई toolbar पर होगा, यह toolbar, वह दिखाई देगा, उसको भी छोड़ दीजे, निकि वह आपके लिए बहुत helpful रहता है, जैसे जो उसके बारे में, उस tool के बारे में आपक सकते हैं, कुछ special characters हैं, कुछ special marks हैं, जो आप यहाँ से show करा सकते हैं, यह tab character, space character, यह सब को show करा सकते हैं, उसके कुछ खाज जुरुत नहीं पड़ती है, लेकिन सबसे ज़ुरुत, सबसे importance जिस क्या है, तो print drawing create involved, जो भी drawing create करेंगे, वह दिखाई देगा, print background color and image, यह हमने offset किया था, ध्यान होना चाहिए आपको, कि जब हमने design पढ़ा था, यहाँ पर क्या किया था, कि design में आते हैं, और face का color को select कर देते हैं, और print out करते हैं, तो हमारे print out में आता है, अकर इसको हम change कर दें, यहाँ से, display में आके, इस चीज़ को हटा दे, तो क्या होगा, कि जब ह हमने करा से किया था, तो display में आने के बाद, यहाँ से print background, color and image, जो भी background में image और color लगाएंगे, वो यहाँ से आ जाएगा, print document property करना चाहते है, तो document कर जो property होता है, कितना line, कितना वे, वो सब दिखाएगा, एक बाद इसको ok करते हैं, और देखते है, control P, अब यहाँ पे जब भी print होगा, तो property भी छाप देगा, ठीक है, इसके बाद एक बाद, options में आते हैं कैसे, और हम इसको हटा देते हैं, कि यहाँ में property नहीं चाहिए, sorry, यहाँ पे नहीं है, display में है, property नहीं चाहिए, उसके बाद print hidden text, जो कुछ hidden text होते हैं, उसको भी छाप देगा, और hidden text क यहाँ है, तो यह सामने आपको जो दिखाई दे रहा है, वही hidden text है, उनको भी छाप देगा, यह कभी नहीं करिए, कि hidden text छापने का कोई मतलब नहीं, आपका जो document होगा, वो बेकार होगा, अपडेट फिल्ड विफोर प्रिंटिंग छोड़ देजिए, वो प्रिंटिंग ज अब useful क्या है, तो proofing, proofing क्या होता है, proof, हम जो कर रहे हैं, हम जो लिख रहे हैं, वो हमारा सही है कि नहीं, इस proofing का use किस में होता है, तो review में होता है, यहाँ इस menu में, इसका अभी options देखिएगा, तो कुछ जादत समझ में नहीं आएगा, यह proofing में जब हम उस समय आएंगे तो proofing का कान तब होता है, जब आपका पूरा document बनके ready हो गया है तब, इस proofing को यहाँ पर अभी नहीं पढ़ेंगे, कि वहाँ पर आएंगे तो परने में ज़्यादा चलाएंगे, उसका save, यह बहुत important है आपके लिए जानिए, करा है कि save the document format, document का क्या format होगा, word document.docx, इस format म save करेगा, आप चाहें तो यहाँ से कोई भी change कर सकते हैं, by default उसी format में save करना चालू कर देगा, उसके बाद आता, save auto recover information every 10 minutes, हर 10 minutes के बाद यह word अपने file को खुद बखुद save कर देगा, अगर आप चाहते हैं कि उसका time कम कर दे, तो time कम कर देजे, साथ कर दिए, तो 7 minutes बाद व यहाँ पर आता है, keep the last auto recover version, version if I close without saving, अगर आपने कोई document save नहीं किया है, और direct बंद कर देते हैं computer, यह computer direct बंद हो जाता है, तो वो कहां रहेगा, वो यहाँ पर वो file जाके save हो जाएगा, एक बार इस जगा को खोल के देखते हैं, browse करते हैं, यहाँ पर आपको दिखाई यहाँ दो जो file हैं, यह हमने इसको save नहीं किया था, यह automatically computers बंद हो जाने के कारण से ऐसा हो गया है, तो वो बताने के लो का आप करता है, तो यह ऐसा वहाँ रहेगा, आप उसको भी save कर सकते हैं, इसको छोड़ दीच, उसमें अच्छेट शर करिये, इसको छोड़ दीच, उसमें अच्छेट शर करिए, उसदीच को भी लेना चाहता हैं, नहीं, उसको छोड़ दीच, वैसे ही जैसे हैं, बाबो वैसे ही करो, अब safe to computer to by default, आप computer में by default save करने लगे जाए, यह options जैसे आप इनेबल कर देते हैं, तो आपका document क्या होगा, जब भी आप काम करने लेंगे, तो वो by default save करने लेगा, तो आपका computer slow हो सकता है, इस लोग उसको change ना करे, लेकिन ऐसी स्थितिया आ जाती है, जहां पर बिजलीक बहुत जादा जाती है, या फिर आपके computer में UPS नहीं है, या user, URI, document, पतलब my document में जाके document में by default कोई भी file save करता है, उसको आप यहां से change कर सकते है, ड्राफ क्या कोई file होगा, कहां पे लेके जाएगा, sharepoint के draft में लेके जाएगा, अब यहां पे और कुछ जादा छेड़ चार करने की जूरुत नहीं है, अब यहां पे देखिए, day to keep file on office document cache, अब इसको क्या करेगा, कि इस file को कितना दिन तक अपने कैसे memory में रखेगा, 14 दिन तक, आप उसको कम भी कर सकते हैं, उसको ज्यादा भी कर सकते हैं, तो by default 14 है, उससे कम कर सकते हैं, ज्यादा नहीं करिए, यहीं जितना ज्यादा कर देंगे, उतना दिन तक वो backup रखे office document, when they are close, जैसे उस document को close करते हैं, तो वो क्या करेगा, उस file को, कैसे को clean कर देगा, तो आप इसको कर सकते हैं, इससे आप क्या होगा, complete of past लाएगा, delete कैसे file यहाँ से, कोई कैसे file होगा, उसको आप delete कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जब हिंदी करेंगे, जो भी language आप करेंग लेकिन करना परता है, profile available, इसको install करना परता है, install होगा, तभी वो काम करेंगा, otherwise लेकिकन रहेगा, जो भी आपको language add करना होगा है, जो असे language add कर देजेगा, और यहाँ से here, उसका profile add करना शुरुक करना शुरुक करनेगा, उसके बाद आता है, accessibility में इसमें कुछ खास नहीं है यह इस चेंज इसको पढ़िए या ना पढ़िए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है मीनिमाम है नहीं भी करिए का तो कोई मतलब नहीं है क्योंकि इसमें बोलता कि आप कोई feedback देना चाहते है कोई इसमें दिया हुआ है अब एडवांस आता है एडवांस में क्या करता है कि यहां से typing replace selected test जो भी typing करेंगे replace करतेगा जो select text select जो text है जैसे इसको देखते है एक बार यह कलर को क्या करते हैं और यहां पर एक सब्द जो हमारा important है लिखने के लिए r a d randomly sorry randomly कुछ कर देते हैं रिख दिया हमने यहां से जब select करके कुछ type करेंगे तो उसको replace करने जाए एकदम कर देगा क्योंकि हमने उसको select करके यह options पर हमने click करके रखा हुआ है advance में की type replace selected test जो भी replace वो होगा उसको replace कर देगा और यह सबसे बला साइटिंग का options है advance का तो दोस्तों इस चीज़ को हम आज यहीं पर खतम करते हैं कि यह video बहुत लंबा हो जाएगा advance custom ribbon भी बहुत लंबा है topic तो हम इसका दूसरा पार्ट कल शुरू करेंगे और आज हम इस video को यहीं पर समाप्त कर देए क्योंकि advance custom ribbon quick access toolbar और add-ons और trust center तो यह कुछ खास नहीं है लेकिन यह जो तीन चीज़े है यह topic बहुत लंबा हो जाएगा और यह video बहुत ही बढ़ा हो जाएगा तो इसको आज यहीं पर खतम करते हैं कल के video आपके लिए और भी जाता है important रहेगा वाइड के point of view से या फिर किसी भी वाइड एक्सल powerpoint के point of view से आज के बिए यहीं पर खतम करते हैं thank you very much